इंग्लिश का एक रूल होता है, एंटर वर्ड के साथ कभी भी हम कोई भी प्रीपोजिशन यूज़ नहीं करते हैं, जैसा इन और इनटू। जैसा मेरा एग्जांपल है, ही एंटर्स इनटू स्कूल। जब मैंने एंटर के साथ इनटू लगा दिया ना, तो जो इस सेंटेंस क्या हो गया, गलत हो गया। अगर मैं इसे ठीक करना चाहता हूँ ना, तो क्या करना पड़ेगा मुझे, इस इनटू को रिमूव करना पड़ेगा, इसीलिए मैंने इस इनटू को काट दिया है। लेकिन जैसे हमारी तीन वर्ड हैं, अलायंस, डिस्कशन, एग्रीमेंट, इन तीनों के साथ हमारी प्रीपोजिशन आती है, वो आती है क्या, इनटू। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा ये कंसेप्ट।